हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज जो मैं बताने वाला हूं ऐसी चीज़ आपने सुनी नहीं होगी। आज तक आपने सिर्फ यही सुना होगा कि 125 CrPC में पत्नी ने केस डाला और सारे खर्चे की जिम्मेदारी उसकी भी और उसके बच्चे के भी किस पे आ गई, हस्बैंड पे, यानी देने वाला पक्षकार हस्बैंड ही होता है। लेकिन आज जो मामला बताने वाला हूं ये मामला चर्चा का विषय बन गया है, अपने यहाँ का मामला है। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने डिसाइड किया है और इसमें उत्तराखंड हाईकोर्ट ने पत्नी के ऊपर जिम्मेदारी डाल दी पैसे देने की। अदरवाइज होता क्या है, पत्नी खुद के और बच्चे की दोनों की तरफ से 125 CrPC का केस डाल के आपसे पैसे की डिमांड करती है और माना भी जाता है। इवन कल मेरे पास एक मामला आया, मैंने कहा भाई तुमने अपने ऑब्जेक्शन फाइल क्यों नहीं किए रिप्लाई में इंटरिम के? तो कह रहे साहब मेरे को तो ऐसा बताया गया कि करके फायदा क्या है, इंटरिम तो बनना ही है। यानी interim maintenance के अगेंस्ट आदमी एक शब्द भी आज के समय पे बोलने को तैयार नहीं है, लड़ने की तो बात ही छोड़ दो। तो ये स्थिति आज के समय पे बन चुकी है। अब दोस्तों ऐसे मामलों में जहां 125 CrPC बच्चे की और पत्नी की तरफ से पत्नी ने डाला है, उसको जाहिर सी बात है दोनों के लिए कुछ ना कुछ पैसा मिल ही जाता है। अब कई बार ऐसा होता है कि वो अपनी तरफ से नहीं डालती तो सिर्फ बच्चे की तरफ से डाल देती है और बच्चे का जो भी खर्चा होता है वो पति को देना पड़ जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मामला थोड़ा सा उल्टा हो गया। 125 CrPC में भी एक हालिया संशोधन हुआ है और उस संशोधन को देखते हुए व्यक्ति शब्द की व्याख्या यहाँ पर उत्तराखंड हाईकोर्ट के द्वारा की गई है और जो निकल के आया, जो निर्णय निकल करके आया, वो अपने आप में एक मिसाल है। आज के इस वीडियो में पूरा मामला आपको बताने वाला हूं, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इस प्रकार की वीडियोज निरंतर मैं आपके लिए लाता रहता हूं। दोस्तों मामला यह था कि फैमिली कोर्ट ने पत्नी को आदेश कर दिया था कि वो अपने बच्चे के भरण पोषण के लिए इतना अमाउंट दे। अब जो पत्नी थी वो इसके खिलाफ आई थी हाई कोर्ट में कि मैं क्यों दूं, मैं तो वाइफ हूं, मैं बच्चे के लिए क्यों दूं, बच्चे के लिए तो जो है पिता की जिम्मेदारी होती है 125 CrPC के अंतर्गत, मैं क्यों दूं। तो अब दोस्तों ये मामला चल रहा था उत्तराखंड हाईकोर्ट में और यहाँ पर जो पत्नी का वकील था उसने एक ये भी बोला कि भाई ऐसा है कि जब इनकी शादी टूट गई तो जो पत्नी थी उसने एक दूसरा विवाह कर लिया था और उस विवाह से भी उसका एक बच्चा है और जो उसका दूसरा पति था अनफॉर्चुनेटली दुर्घटना में एक उसकी डेथ हो गई और अब जो उसके माता पिता हैं और वो जो दूसरा बच्चा है नई शादी से, उनकी जिम्मेदारी भी उसके ऊपर है। तो ये सब चीज़ें उसने बताई और ये बताया कि भाई जो बच्चे का भरण पोषण की जिम्मेदारी है वो तो पिता पर है। तो यहाँ पर अपोजिंग काउंसिल ने ये बताया कि भाई देखो 125 CrPC के अंतर्गत जो व्यक्ति शब्द दिया गया है वो किसी भी प्रकार के लिंग का भेदभाव नहीं करता है और उस व्यक्ति शब्द के अंतर्गत पुरुष और महिला दोनों ही सम्मिलित है। अब उत्तराखंड हाईकोर्ट ने यहाँ पर हालिया संशोधन के तहत ये देखते हुए कि व्यक्ति शब्द के अंतर्गत दोनों ही लिंग को सम्मिलित किया जा सकता है, ये कहा कि जो बच्चे की जिम्मेदारी होती है वो माता और पिता दोनों पर ही होती है। अगर माता या पिता किसी के पास भी पर्याप्त साधन नहीं है तो ये नहीं कह सकते कि मेरे पास साधन नहीं है तो मैं बच्चे की देखभाल नहीं करूंगा। और अगर यह माता को ऑर्डर हुआ है कि आप बच्चे की देखभाल के लिए इतने पैसे दीजिए, तो उनको देने पड़ेंगे, क्योंकि जिम्मेदारी उनके ऊपर भी है। ऐसा नहीं है कि जिम्मेदारी केवल पिता के ऊपर ही है। यानी कि 125 CrPC के maintenance case के अंतर्गत आपके, आपसे जो बच्चे का मेंटेनेंस मांगा जाता है उसके लिए आप पत्नी को भी जिम्मेदार ठहरा सकते हैं। अपने रिप्लाई के अंतर्गत आप ये भी कह सकते हैं कि बच्चे की जिम्मेदारी दोनों की और इस जजमेंट का हवाला ले सकते हैं। ये उत्तराखंड हाई कोर्ट का जजमेंट है जो कि इस समय पे चर्चा का विषय बना हुआ है। इसमें उत्तराखंड हाई कोर्ट ने कहा कि व्यक्ति शब्द किसी भी प्रकार के लिंग का भेद नहीं दर्शाता है और इसको केवल पिता तक सीमित नहीं किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर 125 CrPC के अंतर्गत बच्चे के भरण पोषण की जो जिम्मेदारी थी वो माता के ऊपर डाल दी गई, उसको किसी प्रकार की राहत नहीं दी गई, यानी उसको बच्चे के भरण पोषण के लिए पैसा देना होगा। तो इस प्रकार के जजमेंट आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं दोस्तों। बात वह है कि आप लड़ना चाहें तो। अब मेरे क्लाइंट हैं, उन्होंने मुझसे बोला कल कि सर हमें कुछ जजमेंट चाहिए, हमने उनके लिए जजमेंट ढूंढ दिए। उसके बाद वो कहते हैं कि साहब ये जजमेंट काम करेंगे या नहीं करेंगे ये बताओ। ये कोई नहीं बता सकता। कैसे बता दोगे? आप एक जजमेंट को लेकर के जज साहब के सामने रख देते हो और आप कुछ बोलते ही नहीं, वो उसको पढ़ें ना पढ़ें उनकी मर्जी। ये तो आपके एडवोकेट पे निर्भर करता है ना कि वो बताएं कि भाई हमने ये जजमेंट दिया है, इसमें ये चीज़ लिखी है, ये चीज़ ऐसी है, ये चीज़ ऐसी है। वो तो सारी भूमिका आपके एडवोकेट साहब की है। मैं तो आप कहोगे कि भाई इतने जजमेंट देने हैं, हम अपना दिमाग मार के वैसा जजमेंट निकालेंगे और आपको दे देंगे, लेकिन वो जजमेंट आप कैसे यूज करोगे, कैसे प्रेजेंट करोगे, ये तो आपके ऊपर है कि आप जज साहब को कैसे कन्विंस करते हो। आप गट्ठर भर जजमेंट सबमिट कर दो, लेकिन अगर उसे कोई बताने वाला ही नहीं है तो कोर्ट कैसे मानेगा उसको? खुद से सुओ मोटो तो नहीं मानेगा। तो इसलिए दोस्तों किसी को भी गलत बात बोल के हम आगे नहीं बढ़ा सकते। सही बात यही है कि जजमेंट आपका 2023 का है, 2022 का है, 2020 का है या फिर 2000 का है। आपने अभी भी देखा होगा जो जजमेंट आते हैं नए जजमेंट, उनके अंदर जो रेफरेंस होते हैं वो पुराने पुराने जजमेंट के होते हैं। इवन 1999 का, 1990 का जजमेंट का रेफरेंस होता है। इसका मतलब कोर्ट आज के समय पे भी उन जजमेंट्स को मान रहा है। तो बात साल की नहीं है कि कौन से साल का जजमेंट है, बात कोर्ट को कन्विंस करने की है कि जो जजमेंट आप दे रहे हो आप उससे उसको कन्विंस कर पा रहे हो कोर्ट को या नहीं कर पा रहे हो, उस पर आर्ग्यू करना पड़ेगा आपको। तो ये चीज दोस्तों आप समझिए। बाकी ये जो जजमेंट है, इस जजमेंट की आप हेल्प ले सकते हैं। इस पूरे मामले का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप इस पूरे मामले को जान सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.